Hello Friends, आज हम लेके आए हैं पनीर डोसा। बिल्कुल ढाबा स्टाइल में बनाएंगे हम। अब आप ढाबे जैसा स्वाद ही घर पर ले सकते हो। बहुत ही इजी रेसिपी है, इजी तरीके से बना सकते हो। इस वीडियो में आज हम आपको सांभर बनाना भी बताएंगे और डोसा का मसाला बनाना भी बताएंगे, तो वीडियो पर लास्ट तक ज़रूर बने रहें। चलिए फ्रेंड्स, हमारा वीडियो आपको पसंद आए एक लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिया है ये राइस,
डोसा वाला राइस लिया है।
तो मैंने लिया है यहाँ तीन कप राइस, टू टेबल स्पून चना की दाल और हाफ टी स्पून मेथी। इनको मैंने चार से पाँच घंटे पहले भिगो दिया था। अब हम इसमें डालेंगे, अगर आपके पास बॉइल्ड राइस है तो आपको two table spoon boiled rice डाल देना है। अगर नहीं है तो आप दो से तीन टेबल स्पून आपको ले लेना है पोहा, उसको हम भिगो देंगे थोड़ी देर के लिए ही। ये मैंने लिए उड़द दाल, तीन कप हमारा हमारा राइस था तो हमने एक कप उड़द दाल ली है। इसको भी मैंने चार से पाँच घंटे पहले भिगो दिया था। अब हम इनको अलग अलग करके पीस लेंगे। तो मैं पहले ये दाल पीस कर लाऊंगी। तो ये देखिए, मैंने उड़द दाल है उसको पीस लिया है। अब हम इस ये जो हमारा चना दाल और चावल पोहा है इसको भी हम पीस लेंगे, क्योंकि हमको क्या करना है, जो हमने उड़द दाल पीसी है उसको बिल्कुल महीन बनाना है, बारीक पेस्ट बनाना है उसका, और इसको हल्का दरदरा रखना है, ज़्यादा नहीं, हल्का ही दरदरा रखना है इसको। तो ये देखिए, हम ये दोनों चीज़ें पीस कर ले आए हैं। अब हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए फ्रेंड्स बैटर की। अब हम ये जो उड़द दाल है इसको भी डाल देंगे इसमें। और इसमें कच्चा राइस ही लिया जाता है फ्रेंड्स, कच्चे वाला राइस आता है और वो बहुत सस्ता आता है, वही लेना है इसमें, उसी का अच्छा डोसा बनकर तैयार होगा आपका। अब हम इसमें डाल देंगे टू से थ्री पिंच इसमें नमक, ज़्यादा नहीं डालना है, वन फोर टी स्पून इसमें नमक डालना है। अच्छे से मिला लेंगे और इसको आप पाँच से छः घंटे के लिए रख दीजिए या फिर ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हो। ये फूल का डबल हो जाएगा। अच्छे से फेंट लें दो से तीन मिनट, जिससे कि इसमें एयर भर जाए और ये अच्छे से फूल जाए, फर्मेंट हो जाए। तो ये देखिए, ये हम इसको साइड में रख देंगे। अब हम बनाएंगे सांभर। सांभर के लिए मैंने लिया ये अरहर की दाल, इसको तुअर दाल भी बोला जाता है। तो ये मैंने हाफ कटोरी ले ली है अरहर दाल, इसको मैंने धो लिया था और इसको अब हम कुकर में डाल देंगे। बहुत ही इजी तरीके से बताऊंगी आपको सांभर बनाना, कोई ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही इजी तरीके से बनेगा और बिल्कुल ढाबा स्टाइल में बनेगा। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। मैं अंदाज से डाल रही हूँ, लेकिन अगर आप बिगनर्स हो तो आपको क्या करना है, हाफ कटोरी आपने पान सॉरी फ्रेंड्स वो लिया है, वो अरहर दाल ली है, तो आपको छः से सात कटोरी इसमें पानी ले लेना है।
अब हम इसमें डालेंगे लौकी और इसमें आप बैंगन भी डाल सकते हो और जो ड्रमस्टिक होती है ना वो भी डाल सकते हो। तो ये देखिए मैं इसमें लौकी कट करके डाल दूँगी। हाफ टी स्पून डाल देंगे हम हल्दी पाउडर। अच्छे से इसको मिला देंगे। अब मैं क्या कर रही हूँ, क्योंकि मुझे dosa का मसाला बनाना है तो इसलिए गैस ज़्यादा ना जले तो इसलिए मैं इसी में आलू डाल रही हूँ, जिससे कि इसके साथ ही आलू भी बॉयल हो जाएंगे और हमारी गैस है उसकी बचत होगी। तो ये देखिए ये हमारा आलू है वो भी बॉयल हो चुका है और दाल है वो भी पक चुकी है। तो अब हम ये आलू हैं इनको अलग निकाल लेंगे। थोड़ा गर्म है, सावधानी से निकालिएगा। तो ये देखिए ये आलू है, इनको मैंने निकाल लिया है। आलू को ठंडा होने देंगे, इसका हम मसाला बाद में बनाएंगे, पहले हम सांभर बना लेते हैं। तो ये देखिए सांभर है, मैंने एक बर्तन में अलग निकाल लिया और कुकर फिर से रख दिया है। इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। ये मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो। ऑयल गर्म हो चुका है, वन टीस्पून डाल दी मैंने इसमें राई। ये मैंने ली है दो छोटी छोटी प्याज। अगर छोटी छोटी है सबसे बेटर है, अगर नहीं है तो आप इस जगह पर मोटी बड़ी वाली प्याज ले सकते हो और उसके थोड़े मोटे मोटे टुकड़े कीजिएगा। वन पिंच हमने इसमें हींग डाल दी है और आठ से दस कड़ी लीव्स डाल दी हैं। इनको हम थोड़ी देर भूनेंगे, कुछ सेकंड के लिए ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। अब मैं डाल रही हूँ ये लहसुन, मैंने इसको कूट लिया था। आप चाहो तो इसको बारीक कट करके भी डाल सकते हो या फिर इसका पेस्ट भी डाल सकते हो। और ये मैंने लिया है एक टमाटर, इसको भी मैंने थोड़ा मोटा कट किया है, क्योंकि कभी आप स्ट्रीट पे या फिर ढाबे पे खाया होगा ना, मोटी मोटी ही सब्जी आपको दिखेंगी उसमें सांभर में। एक मैंने इसमें लाल मिर्च, साबुत लाल मिर्च डाल दी थी। वन टेबल स्पून डालेंगे इसमें हम धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। वैसे हल्दी हमने सांभर में डाल दी थी, लेकिन थोड़ा सा और डाल रही हूँ मैं इसमें। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। मैंने हाफ कप पानी डाला है इसमें, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है। अब हम इसको कुछ सेकंड के लिए पकने देंगे।
तो ये देखिए, ये थोड़ा पक चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी इमली पल्प। ये मैंने वन टेबल स्पून इमली पल्प डाल रही हूँ। ये मैंने मार्केट वाला लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आपको क्या करना है, इमली को आप भिगो दिए चार से पाँच घंटे के लिए, फिर उसका पल्प आप निकाल लीजिए और फिर वो डाल दीजिए इसमें। स्वाद अनुसार डाल देंगे इसमें नमक। अब हम इसको कुछ सेकंड के लिए पकने देंगे। तो ये देखिए ऑयल छोड़ने लग गया है। इसका मतलब हमारा मसाला है वो अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर टी स्पून चीनी। थोड़ी सी डालनी है, ज़्यादा नहीं डालनी, थोड़ी सी चीनी डालनी है। इससे क्या होगा, जो हमने मसाले डाले हैं ना, वो सारे मसाले बैलेंस हो जाएँगे। और ये मैंने डाल दिया वन टेबल स्पून सांभर मसाला। अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने दाल पका के तैयार की थी वो। दाल डालने के बाद हमें इसको पकाना नहीं है, बस दाल डालने के बाद फ्लेम ऑफ कर देनी है। ये देखिए हमारा सांभर है, ये बन चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल दूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा सांभर है वो बन चुका है। बहुत ही इजी तरीके से हमने आपको ये बनाना बताया है। अब हम इसको अलग रख देंगे और अब हम जो dosa है उसका मसाला तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने ले लिया है ये एक कढ़ाई। इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल गर्म हो गया है। वन टेबल स्पून डालेंगे राई। और ये मैंने चार से पाँच करी लीव्स ले ली है। एक बारीक कटी हुई ऑनियन। थोड़ी देर भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, कुछ सेकंड के लिए ही भूनना है, थोड़ा कच्चापन ही दूर करना है हमें इसका। एक हरी मिर्च डाल देंगे कट करके। अगर आप छोटा छोटा कट कट करना चाहो तो छोटा छोटा कट करके भी डाल सकते हो। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक टमाटर बारीक कटा हुआ। अच्छे से मिला लेंगे। ये मैं डाल रही हूँ अदरक पेस्ट, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। अच्छे से मिला लेंगे।
और अब मैं इसमें डाल दूँगी हाफ़ कप पानी, क्योंकि अगर पानी नहीं डालेंगे ना तो ये मसाले हैं ये जल जाएंगे और फिर थोड़ा कड़वाहट देंगे ये, तो इसलिए हमने थोड़ा सा पानी डाल देना है। एक से दो मिनट इसको पकाना है। अब हमने जो आलू लिए थे वो आलू डाल देंगे इसमें, स्वाद अनुसार नमक। और अब मैं इसको मैसर की सहायता से मैश कर लूँगी। आप चाहो तो स्पून की सहायता से भी कर सकते हो। फ्लेम हम स्लो रहने देंगे। इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, थोड़ा बहुत रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ज़्यादा मोटी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए इसमें। तो ये देखिए, ये मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। अब मैं इसमें वन कप पानी डाल दूँगी, क्योंकि हमें इसकी कंसिस्टेंसी है वो ऐसी नहीं चाहिए, थोड़ी सी पतली चाहिए। तो ये देखिए, मैंने इसमें एक कप पानी डाल दिया है और थोड़ी देर इसको पकने देंगे। और कहीं जो मोटी जो गांठें रह गई है उनको स्पून की सहायता से हम थोड़ा मिला देंगे इसको। फ्लेम हम अभी स्लो ही रहने देंगे। अब मैं इसमें डाल दूँगी वन टीस्पून सोया सॉस और टू टेबल स्पून टमाटो सॉस। अब इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। ये दोनों चीज़ें डाल के बनाओगे ना फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आने वाला है। तो ये देखिए, ये हमारा मसाला है, ये बन चुका है। ज़्यादा नहीं भूनना है, कुछ एक एक आध मिनट के लिए ही भूनना है। हम मैं इसमें डाल दूँगी हरा धनिया। और ये देखिए, ये हमारा जो मसाला है ये बनकर तैयार हो गया है। इसको साइड में रख देंगे। ये देखिए, हम ये हमने बैटर था वो ओवरनाइट के लिए रख दिया था और हमारा बैटर फूल चुका था। अब हम इसका डोसा बनाएंगे। तो ये देखिए, मैंने तवा ले लिया है। इस पर डालूंगी मैं थोड़ा सा ऑयल। एक गीला कपड़ा लेंगे और उससे पोंछ लेंगे इस तरह से। इससे क्या होगा कि ये जो हम डोसा डालेंगे, बैटर डालेंगे, वो चिपकेगा नहीं। अब हम इसमें बैटर डालेंगे। आप चाहो तो फ्रेंड्स जो ये इस तरह की स्पून आती है ना, उससे भी फैला सकते हो या फिर कोई कटोरी से भी फैला सकते हो, लेकिन मुझे क्या है ना, हाथ से फैलाना ज़्यादा इजी लगता है, तो मैं इसे हाथ से फैला रही हूँ। आपको जैसे इजी लगे वैसे आप फैला सकते हो। तो ये देखिए, मैंने ये चारों ओर अच्छे से फैला दिया है। फ्लेम हाई कर देंगे और इस पर मैं डाल दूँगी बारीक कटी हुई ऑनियन, कुछ टमाटर बारीक कटे हुए, एक से दो, ये थोड़ी सी हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया। अब मैं इसके ऊपर डाल दूँगी ऑयल। फ्लेम हमें स्लो नहीं करनी है, हाई फ्लेम पर ही पकाना है। अब हम इसको थोड़ा सा फैला देंगे, जैसे कि ये जो हमने सब्ज़ी डाली है, वेजिटेबल्स डाली है, ये थोड़ी सी हाफ़ कुक हो जाए। तो ये देखिए, ये हमारी वेजिटेबल्स है, वो थोड़ी सी कुक हो गई है। और अब हम क्या करेंगे, फ्लेम स्लो कर देंगे थोड़ी, और इस पर मैं पनीर डाल रही हूँ, ये ग्रेट कर रही हूँ मैं। आप चाहो ना फ्रेंड्स तो चीज़ भी डाल सकते हो पनीर के साथ, चीज़ भी डाल दीजिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आएगा, आपका चीज़ डोसा तैयार हो जाएगा। अब हमने जो मसाला बनाया था ना आलू का, वो मसाला डाल देंगे दो से तीन टेबल स्पून, और इसको अब हम अच्छे से फैला देंगे। ये मैंने लिया है शेजवान चटनी वन टीस्पून। अगर फ्रेंड्स आपको शेजवान चटनी का वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में बोलिए, मैं ज़रूर बनाऊंगी। ये मैंने घर पर ही बनाई थी शेजवान चटनी, तो मैं अगर आप बोलोगे तो मैं शेजवान चटनी का भी वीडियो आपके लिए डाल दूंगी। तो ये देखिए, इस तरह से हम अच्छे से फैला देंगे। अब मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा बटर। अगर आपके पास बटर नहीं है तो इस जगह पर आप थोड़ा घी भी डाल सकते हो, या फिर जो घर में मक्खन बनाते हैं ना, वो मक्खन भी डाल सकते हो। अच्छे से मिला लेंगे, फ्लेम मीडियम रखेंगे। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारा डोसा। अब ये हमारा डोसा है, ये बन चुका है और अब हम इसको फोल्ड कर देंगे। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है ना, बहुत ही ज़बरदस्त हमारा ये डोसा बनकर तैयार हुआ है। इसी तरह से हम सारे डोसा बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा डोसा, चटनी, सांभर कितने बढ़िया बने हैं। अगर आपको चटनी का भी वीडियो चाहिए तो फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर बोलिएगा, मैं आपको चटनी का, शेजवान चटनी का, दोनों चटनियों का आपको वीडियो बनाकर दूंगी। तो फ्रेंड्स आप भी बनाएं, बहुत ही ज़बरदस्त हमारा ये डोसा तैयार हुआ है। देखने में अच्छा लग रहा है, खाने में बहुत ही tasty है।